एक बार फिर से मेरे सभी दोस्तों का My Mini Bagicha में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। तो यहाँ पे मैं कुछ गमले पलटी करा रही हूँ, यानी रिपॉट करा रही हूँ। तो ये बौगनबेल के प्लांट हैं जो कि हर साल रिपॉट कराने बहुत ही ज़रूरी होते हैं। अगर आपने इनको रिपॉट नहीं किया तो इनमें फूल बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। एक साल मैं ऐसा करके देख चुकी हूँ, क्योंकि इसकी जो जड़ें होती हैं वो फाइब्रस रूट होती हैं, बहुत महीन महीन होती हैं और पूरे गमले में मतलब मिट्टी ख़त्म हो जाती है और जड़ें ही जड़ें रह जाती हैं। तो देखिए पलटी कितने अच्छे से कर रहे हैं प्रेमपाल भैया, एक भी मेरा गमला नहीं टूटा। हालाँकि मेरे दो तीन गमले पूरे नीचे तक चटके हुए थे, लेकिन फिर भी एक भी गमला नहीं टूटा। तो इसी तरीके से आप रिपोर्ट करें, पहले ऊपर से हल्की सी मिट्टी निकाल लें, फिर धीरे धीरे गमले को नीचे की तरफ टैप करें तो वो अपने आप से ही प्लांट बाहर आ जाता है। तो बिल्कुल इसी तरीके से करेंगे तो कोई भी गमला आपका ख़राब नहीं होगा। फिर सारी जो जड़ें थी वो प्रेमपाल भैया ने कट कर दी और इन जड़ों को मिट्टी में से भी हमें इस तरीके से निकाल लेना है, क्योंकि मिट्टी में जड़ें रह जाएंगी और हमें तो बहुत सारी अभी खाद वगैरह ऐड करनी है। तो ये मिट्टी, इतनी मिट्टी मतलब पौधे में से निकाल ली गई है। तो बहुत सारे प्लांट हैं मेरे बौगनबेल के, सारे के सारे ही हम बदलेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से यही प्रोसेस रहा। तो सारे प्लांट पहले कट करके निकाल के रख लिए प्रेमपाल भैया ने, और जितनी मिट्टी इसमें से निकली वो भी एक ढेर बना लिया। तो मिट्टी का मेरी कोई मेज़रमेंट नहीं है, क्योंकि मेज़रमेंट से मैं कैसे ही बता सकती हूँ। अब हमने उसको कोई तौला तो है नहीं, तो बस इस जितने भी गमलों में जितनी मिट्टी निकल पाई वो सारी की सारी इकट्ठी कर ली। और फिर इस मिट्टी में मैंने 50 केजी वर्मी कंपोस्ट मिलवाई है, जो कि एक बहुत ही अच्छी खाद होती है और हम इसे रेडीमेड ही लेके आए थे। मतलब मैंने या कहीं गोबर की सूखी हुई खाद जैसे मिल जाती है वो नहीं ली थी, हम कट्टे ही लेके आए थे इसके नर्सरी से, क्योंकि आजकल पैक मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छी खाद रहती है ये। साथ ही हमने इसमें बहुत सारी चीज़ें और ऐड करी हैं, जिसमें कि है जिंक दो किलो, आप लोग नोट कर सकते हैं, डीएपी भी दो किलो, पोटास दो किलो, बायोजाइम दो किलो, फॉरेट मैंने डाला इसमें तो वो वन के जी था, मतलब एक किलो, नीम खली दस किलो डाली गई है इसमें, और बेबस्टीन डाला गया है इसमें सौ ग्राम, और साथ ही इसमें राइस हस्क मिलाया है, यानी जो जब चावल को साफ़ किया जाता है तो जो भूसी निकलती है वो इसमें ऐड करी गई है। वो एक तो मिट्टी को लाइट वेट कर देती है बहुत, और बहुत ज़्यादा पोरस बना देती है मिट्टी को, तो आप ज़रूर ऐड करिएगा। मतलब बहुत अच्छा वर्क करती है, इसमें कीड़ा नहीं लगता है। और जितनी भी दवाइयाँ मैंने बताई हैं ये सारी की सारी हमने इसमें ऐड करी हैं, तो आप ये अगर ऐड करेंगे तो प्लांट आपका बहुत अच्छे फूल देगा, बहुत अच्छी फ्लावरिंग होगी उसमें। तो ये आप जितने भी हमारे फूलों वाले प्लांट होते हैं या परमानेंट प्लांट होते हैं, उनमें आप ये सारी चीज़ें डालिए, बड़ा अच्छा काम करती। जब भी आप देखिए गमले की मिट्टी बनाएं तो तीस परसेंट तो आप मिट्टी रखिएगा और अगर ज़्यादा हार्ड मिट्टी है तो उसको सिर्फ बीस परसेंट करिएगा। साथ में ही आप इसमें खाद और जो राइस हस्क मैंने बताया उससे मिट्टी को पोरस बनाइएगा तो बहुत अच्छी मिट्टी बनती है। साथ ही ये जो दवाइयाँ मैंने बताई हैं वो आप सारी ऐड कर सकते हैं। और ये जितनी भी मतलब ये मैंने मटेरियल बनवाया है ये पचास गमलों के लिए है, तो याद रखिए ये जितनी भी खाद मैंने बताई है ये पचास से ज़्यादा गमलों के लिए, मतलब पचास गमले पूरी तरीके से फुल हो गए थे, बड़े और छोटे मिला के, और बाकी दो कट्टे जो भर के ये पूरा मटेरियल बच गया था जो कि हमने एक्स्ट्रा गमलों में फिल करा दिया। तो आप इतनी मतलब समझ के बनाइएगा। ये मैंने पूरा रेशियो जो बताया है ये पचास से साठ गमलों तक के लिए, कम गमलों के लिए नहीं है। और गमले भी जैसे मेरे चौदह इंच के थे, बारह इंच के थे और दस इंच के थे, इतने वाले बड़े बड़े गमले मैंने भरवाए हैं, तो उसी के अकॉर्डिंगली मैंने ये सारी चीज़ें डलवाई हैं। तो आप भी जब गमलों में फिलिंग कराएं तो ये सारी चीज़ें देख के कराएं, कोई भी मात्रा ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो भी रीपॉटिंग वगैरह आपको करानी है ये बरसात के सीज़न में करा लीजिए, मतलब प्लांट बहुत अच्छा रहता है इस समय पे, प्लांट मरता नहीं है। जब कटिंग वगैरह होती है तो बरसात की वजह से वो बहुत ही अच्छा चलता रहता है, मतलब उसमें कोई इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। यहाँ देखिए जो बॉगन बेल है उसको ऊपर से प्रेमपाल भैया से मैं थोड़ा-थोड़ा कट करा दे रही हूँ, क्योंकि अभी रिपॉट भी कराया है और अब इसके बाद कट नहीं होगी ये, अब सीधे इसमें फूल आएगा। तो फूल देखिए एक बार आपको थोड़ा-थोड़ा दिखाई दे रहा है, मगर अभी मैं प्रून करा दे रही हूँ क्योंकि अभी तो इसकी रिपॉटिंग हो ही रही है। तो अभी आपको बहुत जल्दी इसमें फूल देखने मिलेंगे। और इतनी अच्छी रिपोर्ट हुई थी कि जितने फूल रह गए थे ना वो मुरझाए और ना वो गिरे और बहुत ही अच्छे चल रहे हैं। मैं आपके साथ बहुत ही जल्दी इसको शेयर करूंगी कि कैसी है अब मेरी बौगनवेल, कैसी चल रही है। और ये दो तीन दिन पहले का काम है, बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए, बस दो तीन दिन बाद ही मैं वीडियो डाल रही हूँ आप लोगों के पास। आप लोग भी बहुत ही जल्दी अपने प्लांट्स को रिपोर्ट कर लीजिए या करवा लीजिए, क्योंकि जब हम दीपावली के टाइम पे ये सारे काम कराते हैं तो जो प्लांट होता है वो अच्छी ग्रोथ नहीं पकड़ पाता, क्योंकि जाड़े आ जाते हैं। तो अभी आप जितने भी आपके परमानेंट प्लांट हैं जिनमें कि रूट बॉन्ड हो गया है, तो आप फटाफट से ये काम करा लीजिए, क्योंकि ये समय बहुत अच्छा है। आपका प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ पे आ जाएगा तो जाड़ों में उतनी ज़्यादा उसको दिक्कत नहीं आएगी, उसको सारी खाद वगैरह मिल जाएगी। और जो खाद मैं दूंगी अब आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी, क्योंकि अक्सर मेरे पास कुछ कुछ मैसेज आते हैं कि आप जो भी खाद दें वो ज़रूर बताएं। और हाँ, मैंने ये सारे जो मिट्टी के गमले थे वो चेंज करके प्लास्टिक के करवाएं, क्योंकि जो मिट्टी का गमला था वो बहुत ज़्यादा वेट का था, बहुत ज़्यादा वेट था। प्लास्टिक के दस गमले और मिट्टी का एक गमला बराबर वेट का है।
और ये रखे हुए हैं सारे के सारे छज्जे पे, तो इसलिए मुझे चेंज कराने लगे। और ये बिल्कुल अभी बना के लाई हूँ वीडियो, और आप देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर लग रहे हैं और एकदम प्यारे प्यारे से। तो आपको कैसे लग रहे हैं ज़रूर बताइएगा। और प्लांट देखिए एकदम बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं मुझे, बिल्कुल अच्छे हैं। ये आज का यानी सैटरडे को हमने इसको रिपोर्ट कराए थे और ये आज का वीडियो जिसमें कि ये बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं सारे, एकदम प्लांट एकदम मस्त एकदम खुश। और जो रेड वाले मेरे गमले थे वो मैंने यहाँ चेंज कर दिए, क्योंकि यहाँ के जो गमले थे वो काफ़ी पुराने थे और टूट गए थे। बहुत सारे गमले टूटते रहते हैं, तो इसलिए मैंने उनको संभाल के रख लिया है। जब भी कोई भी गमला टूटेगा तो वो काम आएंगे सारे। और यहाँ जो भी चाहिए थे मुझे चेंज कराने के लिए तो उनको मैंने चेंज करा दिया, क्योंकि कुछ छोटे पॉट थे और कुछ टूट गए थे तो वो मैंने चेंज करा लिए। तो दोनों ही काम हो गए मेरे सही। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, आपको इन्फॉर्मेटिव लग रहा हो, तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। उससे फिर मेरा अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का मन करता है, जिससे कि मैं आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लेके आऊँ। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, जिससे कि मैं जब भी वीडियो डालूँ आपको टाइम से मिल जाए और आप टाइम से उस काम को कर लें। तो रिपोर्ट करने का काम आप ज़रूर कर लीजिएगा। और कहाँ से मेरे वीडियो को देख रहे हैं ये ज़रूर बताइएगा। मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है जब कोई कहता है जमशेदपुर से, कोई आसाम से, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि मैं यहाँ बैठे बैठे कितनी दूर से अपने दोस्तों से मिल पा रही हूँ, अपने वीडियो कितनी दूर तक पहुँचा पा रही हूँ। होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगे। Okay friends, take care and bye bye.